Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा इजी सा स्वेटर का डिज़ाइन लेके आई हूँ। तो देखिए, बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है, जितना देखने में सुंदर है बनाने में उतना ही आसान है। बहुत ही इजी डिज़ाइन है, इसको बिगनर्स भी आसानी से बुन लेंगे। बहुत इजी है। राइट साइड से इस तरह से नज़र आएगा और रॉन्ग साइड से ये इस तरह से नज़र आएगा। इसको आप लेडीज़ के स्वेटर में, जेंट्स के, बेबी के, गर्ल्स के किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए, ऑल प्रोजेक्ट के लिए बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा डिज़ाइन है। राइट साइड से डिज़ाइन बनना शुरू होता है और चौदह सिलाइयों में बन के डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हमको फंदे चाहिएंगे वो फंदे हम दस के मल्टीपल लेंगे। जैसे पहले दस गिनिएगा, फिर से दस, फिर से दस, फिर से दस, लास्ट में आपके दो फंदे एक्स्ट्रा होने चाहिए। टेन के मल्टीपल प्लस टू फंदे। दस फंदों में हमारा ये एक डिजाइन बन के आ जाएगा। यहाँ से और यहाँ तक दस फंदों का डिजाइन है, फिर दस फंदों का, फिर दस का, फिर दस का। अगर आप इस डिजाइन को बनाने में इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलिए इसको बुनना शुरू करते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ मैंने जो फंदे डाले हैं दस के मल्टीपल दस और दस बीस और दो फंदे प्लस किए हैं, तो बाईस फंदे हैं, यानी टेन के मल्टीपल प्लस टू, ट्वेंटी टू फंदे डाले हैं। राइट साइड है, फर्स्ट रो है, ध्यान दीजिएगा फर्स्ट फंदा एच स्टिच है, इसको आप बनाइए या उतारिए, आपकी अपनी मर्जी है। अब यहाँ से डिजाइन बनाएंगे। एच स्टिच एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः फंदे सीधे बुने। अब ये दो फंदे हैं जो इनके आगे से सिलाई डाल लेंगे ऐसे, और यहाँ से फंदा बुनेंगे इस तरह से। अब देखिए जो ये दो फंदे हैं इनके बैक से सिलाई डाल लेंगे ऐसे, और बैक से सीधा फंदा बना लेंगे, दो का एक कर लेंगे। अब फिर से जो ये दो फंदे हैं इनके आगे से सिलाई डाल लेंगे और इस तरह से फंदा बनाएंगे। फिर इन दो फंदों में सिलाई डाल लेंगे ऐसे, दो में सिलाई डाल के बैक लूप से दो का एक फंदा सीधा बना लेंगे। तो देखिए एच स्टिच को छोड़ के ये दस फंदों का डिजाइन है, इसी को फिर से रिपीट करेंगे। एक डिजाइन कंप्लीट हुआ, छह फंदे सीधे, फिर ये दो दो फंदों में डिजाइन डाला। अब फिर से छह फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर से देखिए इन दो फंदों के आगे से सिलाई डाल लेंगे ऐसे, फिर यहाँ से लूप का फंदा ऐसे बना लेंगे। फिर इन दो के अंदर सिलाई डाल लेंगे और बैक लूप से दो का एक सीधा फंदा ऐसे बना लेंगे। फिर एक और दो, इन दो फंदों के आगे से सिलाई डाल लेंगे और यहाँ से फंदा बुनेंगे। फिर इस दो फंदों के अंदर सिलाई डाल के बैक लूप से दो का एक सीधा फंदा ऐसे बना लेंगे। लास्ट में है एच स्टिच। आपके प्रोजेक्ट में जितने फंदे हों इसी तरह से दस दस फंदे रिपीट करते जाइएगा। लास्ट में एक फंदा बचेगा, इसको सीधा बना लेंगे। तो डिजाइन की फर्स्ट रो बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए उल्टी तरफ दूसरी सिलाई। तो सेकंड रो को पूरी को उल्टा उल्टा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस तरह से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुन लेंगे। सभी फंदे उल्टा उल्टा बुनते हुए पूरी सिलाई बना लेंगे। तो ये दूसरी सिलाई को पूरी को उल्टा उल्टा बना के कंप्लीट कर लिया। अब आ जाइए सीधी तरफ, राइट साइड तीसरी सिलाई। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एच स्टिच फंदा है, इसको बनाइए या उतारिए, आपकी अपनी मर्जी। फर्स्ट रो में हमने यहाँ पर छह फंदे बनाए थे, अब की बार पांच फंदे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे बुनने के बाद अब दो फंदों के आगे से सिलाई यहाँ से डालेंगे और ऐसे फंदा बना लेंगे। अब इन दो फंदों के अंदर सिलाई डाल लेंगे और दो का एक बनाएंगे। फिर एक और दो, इन दो के आगे से सिलाई डाल लेंगे और इस तरह से फंदा यहाँ पे बना लेंगे। फिर इन दो फंदों के अंदर सिलाई डाल लेंगे, दो का एक बनाएंगे सीधा फंदा। अब ये एक फंदा बचा है, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे। अब देखिए एच स्टिच फंदे को छोड़ के इन्हीं दस फंदों को बार बार रिपीट करेंगे। पांच फंदे सीधे, फिर दो फंदों में डिजाइन, फिर दो में एक फंदा उल्टा। फिर से सेकंड रिपीट कंप्लीट करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच फंदे सीधे। अब दो फंदों के आगे से सिलाई डाल लेंगे, इस तरह से फंदा बना लेंगे। दूसरे फंदे को इन दोनों फंदों में सिलाई डाल के दो का एक बनाएंगे ऐसे। फिर से दो फंदों के आगे से सिलाई डाल लेंगे और फंदा बना लेंगे। दूसरा फंदा दोनों फंदों में सिलाई डाल के दो का एक सीधा फंदा बैक लूप से बनाएंगे।
धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। तो यहाँ से यहाँ से यहाँ तक दस फंदों का दूसरा रिपीट कंप्लीट हुआ। लास्ट में एक फंदा है एच स्टिच, इसको सीधा बनाएंगे। डिजाइन की तीन सिलाइयाँ बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए उल्टी तरफ चौथी सिलाई। तो यहाँ से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बनाएंगे। इस डिजाइन में बैक साइड से सभी सिलाइयाँ हमारी ऐसे ही उल्टे उल्टे बन के कंप्लीट होंगी। तो ये पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बुन लीजिए। डिजाइन की चौथी सिलाई है और रॉन्ग साइड है। अब आ जाइए सीधी तरफ पांचवी सिलाई में। तो देखिए इस तरह से डिजाइन नज़र आने लग जाएगा। बहुत ही प्यारा सा डिजाइन है, किसी भी प्रोजेक्ट में आप डालिए। अब ये एच स्टिच फंदे को बनाएंगे। अब यहाँ पर हम पहले छह फंदे बुने थे सीधे, फिर पांच, अब की बार चार फंदे बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार। अब इन दो फंदों के आगे से सिलाई डाल लेंगे ऐसे और फंदा बना लेंगे। फिर से देखिए दो फंदों में डाल लेंगे और बैक लूप से दो का एक सीधा फंदा ऐसे बुन लेंगे। फिर से दो में सिलाई डाल लेंगे, आगे की तरफ से फंदा बनाएंगे। अब दो फंदों के अंदर डाल के दो का एक बनाएंगे। अब ये दो फंदे है, एक उल्टा है कि सीधा, दोनों फंदों को उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए एच स्टिच फंदे को छोड़ के दस फंदे का डिजाइन है, चार फंदे सीधे, दो दो फंदों में डिजाइन डालना, दो फंदे उल्टे। अब फिर से इन्हीं फंदों को रिपीट करेंगे। तो एक, दो, तीन, चार। अब देखिए दो फंदों में सिलाई डाल लेंगे, आगे से फंदा बनाएंगे, फिर दूसरा फंदा बुनेंगे। जब दोनों फंदों के अंदर से सिलाई डाल के सीधा फंदा बैक लूप से बनाएंगे। फिर से दो फंदों में डालेंगे, दो का एक आगे से फंदा बुनेंगे और दूसरे फंदे को बुनेंगे। जब दोनों फंदों के अंदर से सिलाई डाल के ऐसे फंदा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। तो दो रिपीट यहाँ से यहाँ तक दूसरा रिपीट कंप्लीट हुआ। धागा पीछे करेंगे, एच स्टिच को सीधा बुनेंगे। पांच सिलाइयाँ हमारी बन गई। छठी सिलाई उल्टी तरफ, यहाँ से पूरी सिलाई को हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। बहुत आसान डिजाइन है, इसको जो न्यू बिगनर्स भी हैं वो भी इसको आसानी से बना लेंगे। किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए आप, लेडीज़ के, जेंट्स के, बेबी के, गर्ल के, किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए, ऑल प्रोजेक्ट के लिए बहुत ही प्यारा सा डिजाइन ये बनेगा।
तो ये छठी सिलाई है, पूरी सिलाई को ऐसे उल्टा उल्टा बुन लीजिए। अब आ जाइए सीधी तरफ सातवीं सिलाई, एच स्टिच फंदे को सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पर हम तीन फंदे बुनेंगे क्योंकि जो ये डिजाइन है ये हमारा इसी साइड में चलता जाएगा, तो हर बार एक फंदा कम सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन। अब की बार तीन बुने। अब एक डिजाइन वाला एक आगे से सीधा, इन दोनों के आगे से सिलाई डाल के फंदा बना लेंगे। फिर इन दोनों फंदों में सिलाई डालेंगे और दो का एक बैक लूप से सीधा फंदा बनाएंगे। फिर इन दो फंदों के आगे से सिलाई डाल लेंगे ऐसे, इस तरह से। फिर से इन दोनों के अंदर सिलाई डाल के बैक लूप से सीधा फंदा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ। अब यहाँ पर हमारे उल्टे फंदे हैं तो इसको सीधा उल्टा बुनेंगे। दो, तीन। पहले एक फंदा उल्टा था, फिर दो उल्टे, अब की बार तीन। धागा पीछे, तो एच स्टिच को छोड़ के इन्हीं दस फंदों को बार बार रिपीट करेंगे। फिर से एक, दो, तीन। अब देखिए इन दो के आगे से सिलाई डाल लेंगे, इस तरह से फंदा बुनेंगे। दूसरा फंदा इन दोनों के अंदर सिलाई डाल के ऐसे बैक लूप से सीधा फंदा बनाएंगे। फिर इन दोनों के आगे से सिलाई डाल लेंगे और इस तरह से फंदा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ, तीन फंदे उल्टे। तो डिजाइन की ये हमारी सातवीं सिलाई बन के कंप्लीट हुई। धागा पीछे, एच स्टिच फंदा सीधा। सात सिलाइयाँ डिजाइन की बन गई और डिजाइन इस तरह से बन के आने लग गया है। आठवीं सिलाई पूरी को उल्टा उल्टा बनाएंगे, ऐसे पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुनेंगे। अब आ जाइए सीधी तरफ नौवीं सिलाई, एच स्टिच फंदे को सीधा बनाएंगे। अब यहाँ पर हम दो फंदे बुनेंगे, एक, दो। अब इन दो फंदों के आगे से सिलाई ऐसे डाल लेंगे, फिर से ऐसे ही बना लेंगे। बहुत आसान डिजाइन है, अगर आप ध्यान से इसको बुनेंगे तो एक बार में ही आपको ये समझ में आ जाएगा और आप आसानी से इसको बना लेंगे। पहले जब आप डिजाइन डालें तो थोड़े फंदों में डिजाइन डाल के आप बना के देख सकते हैं, फिर आसानी से आप प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे। अब देखिए इन्हीं एच स्टिच को छोड़ के इन्हीं दस फंदों को रिपीट करेंगे। तो एक, दो, दो फंदे सीधे। अब इन दो के आगे से सिलाई डाल लेंगे और यहाँ से ऐसे बनाएंगे, फिर से ऐसे ही रिपीट करेंगे। बहुत ही आसान डिजाइन है।
अब धागा अपनी तरफ करेंगे और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, धागा पीछे, एच स्टिच सीधा। तो अब देखिए डिजाइन की आ नौ सिलाइयाँ बन के कंप्लीट हुई। अब आ जाइए दसवीं सिलाई उल्टी तरफ, पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बना लेंगे। दसवीं सिलाई है, रॉन्ग साइड है, पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बुनेंगे। अब आ जाइए सीधी तरफ ग्यारहवीं सिलाई, एच स्टिच फंदा सीधा, फिर एक फंदा बुनेंगे। अब इन दो फंदों के आगे से डाल लेंगे, जैसे हमने बाकी सिलाइयाँ बुनी है सेम ऐसे ही बनाएंगे, इसको बनाएंगे। फिर दो के आगे से डाल लेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और अब यहाँ पर पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। धागा पीछे। अब देखिए एच स्टिच को छोड़ के इन्हीं फंदों को रिपीट करेंगे। एक फंदा सीधा, फिर यहाँ से दो के आगे से डाल लेंगे, फिर से दो के अंदर से डाल के दो का एक बनाएंगे, फिर से दो के आगे से डाल लेंगे, फिर दो का एक सीधा फंदा बनाएंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए यहाँ पर पांच फंदे उल्टे बनाएंगे। डिजाइन की ग्यारहवीं सिलाई है और राइट साइड है सीधी तरफ, धागा पीछे, एच स्टिच फंदा सीधा। अब देखिए आ जाइए उल्टी तरफ, बारहवीं सिलाई, पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुन लिया। अब आ जाइए सीधी तरफ तेरहवीं सिलाई। तो देखिए बहुत ही प्यारा सा यूनिक सा डिजाइन इस तरह से बन के आएगा। अब चौदहवीं सिलाई है, राइट साइड है, एच स्टिच फंदा सीधा। अब देखिए ये एक फंदा बचा है, एक डिजाइन का है, इसके आगे से फिर से ऐसे ही बुनेंगे, फंदा बनाएंगे, फिर इन दोनों के अंदर सिलाई डाल के ऐसे दो का एक बैक लूप से बुनेंगे, फिर इन दोनों फंदों में सिलाई डाल लेंगे और आगे से फंदा बुन लेंगे, फिर से दो का एक बनाएंगे। अब धागा अपनी तरफ, अब ये फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, धागा पीछे। अब देखिए एच स्टिच को छोड़ के इन्हीं फंदों को फिर से रिपीट करेंगे। ये डिजाइन हमारा इस तरह से बन के गया है। यहाँ स्टार्टिंग में हमने किया जब छह फंदे सीधे थे, अब यहाँ पर हमारे फंदे इसी तरह से छह फंदे उल्टे आ गए, डिजाइन कंप्लीट हो जाएगा। इसी को फिर से रिपीट करेंगे ऐसे ही। अब इस अब यहाँ पर कोई फंदा सीधा नहीं है, इसके आगे से सिलाई डाल लेंगे और फिर फंदा बना लेंगे।
फिर से ऐसे ही करेंगे, फिर इन दो के आगे से सिलाई डाल लेंगे, फिर इन दो का एक फंदा बैक लूप से सीधा बनाएंगे, धागा अपनी तरफ। अब देखिए छह फंदे फिर उल्टे। डिजाइन की तेरहवीं सिलाई है और राइट साइड है इस तरह से, धागा पीछे एज स्टिच को सीधा बनाएंगे। तेरह सिलाइयाँ बन चुकी हैं। अब चौदहवीं सिलाई उल्टी तरफ। अब यहाँ से पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो देखिए चौदह सिलाइयों का डिजाइन था, डिजाइन हमारा कंप्लीट हो चुका है। बिल्कुल देखिए इसी तरह से हमारा ये बन के आया है। बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा डिजाइन है। जब आप इसको दोबारा से स्टार्ट करेंगे, दोबारा से डिजाइन को डालेंगे तो इन्हीं चौदह सिलाइयों को फिर से रिपीट करेंगे। तो मैं आपको एक बार और बना के दिखा देती हूँ ताकि आपको बुनने में प्रॉब्लम नहीं होगी। ये एच स्टिच फंदा है, सीधा बनाएंगे। ये डिजाइन अब हमारा दोबारा से स्टार्ट हो चुका है फर्स्ट रो। फिर से छः फंदे, एक दो तीन चार पाँच छः। अब देखिए जो चार फंदे उल्टे हैं इन्हीं में डिजाइन डलेगा। दो फंदों के आगे से सिलाई डाल लेंगे और फंदा ऐसे बनाएंगे। फिर इन दो के अंदर सिलाई डाल लेंगे ऐसे, इस तरह से बना लेंगे। फिर इन दो के अंदर सिलाई डाल लेंगे और इसी तरह से बना लेंगे ऐसे। तो एज स्टिच को छोड़ के इन्हीं फंदों को फिर से रिपीट करेंगे। अब जो डिजाइन यहाँ से स्टार्ट हुआ था अब ये फिर से यहाँ से स्टार्ट हो चुका है। जैसे ये फंदे बुने हैं ऐसे ही आगे वाले फंदे बुनेंगे, छह सीधे, चार फंदों में लास्ट में डिजाइन। तो देखिए जब आप इनको ज़्यादा फंदों में डालेंगे तो ये इस तरह से बहुत ही प्यारा सा यूनिक सा डिजाइन आपका बन के आ जाएगा। जितना डिजाइन देखने में सुंदर है बनाने में उतना ही आसान है। अगर आपको ये डिजाइन पसंद आए, मेरा बताने का तरीका पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपको हमारा ये डिज़ाइन कैसा लगा और मेरा बनाने का तरीका, बताने का तरीका आपको कैसा लगा। Thank you.